आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं समीक्षा न्यूज़ नेटवर्क। इस वक्त हम मौजूद हैं डिस्ट्रिक्ट डोडा के एक दूर दराज इलाका जिसका नाम मनो है। एक बिछड़ा हुआ इलाका है, इसमें हम इस वक्त मौजूद हैं। बहुत पहाड़ी इलाका है ये। यहाँ पे हमारे साथ बैठे हुए यहाँ के मुअज़्ज़िज़ साथी हैं। यहाँ पे हम इनसे भी बातचीत करेंगे क्योंकि एक बहुत ज़्यादा बिछड़ा हुआ इलाका है। अक्सर कर यहाँ पे जिस वक्त कोई भी सरकार इलेक्शन की बात आती है तो यहाँ पे बड़े बड़े लीडर आते हैं उस वक्त, क्योंकि उस वक्त उन्होंने वोट लेने होते हैं। उस वक्त बड़े बड़े लीडर यहाँ पे आते हैं, बड़े बड़े दावे करते हैं यहाँ पे, और उसके बाद जब उनकी हुकूमत बन जाती है तो अक्सर कर बात रहती है, जब वो हुकूमत बन बन जाती है उनकी तो वो अपने घरों में, मकानों में, कहीं बड़े बड़े शहरों में, बिल्डिंगों में बैठे रहते हैं और इस गरीब आवाम की बात नहीं सुनी जाती है उस वक्त। तो उसी पे बात करने के लिए यहाँ पे हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले इनका हम नाम जानेंगे। क्या नाम है आपका?
मोहम्मद इकबाल।
जी, क्या मसला क्या है आपका यहाँ? रोड का है, हॉस्पिटल का है, बाकी और क्या मसले क्या हैं आपके, क्या मामला?
मसला यहाँ सबसे दूर दराज इलाका जो ये हमारा मनो है, यानी कि हिमाचल के साथ में आता है ये। तो इसका कारण ये है, यहाँ कोई रोड नहीं है, यहाँ कोई पानी की है, कोई मतलब पानी नहीं है, रोड नहीं है, बिजली भी आपने खुद ही देखी होगी कि लक्कड़ के जो खंभे लगाए उन पे बिजली चल रही है यहाँ पे, और पानी तो बिल्कुल ना के बराबर है, और रोड तो अभी यहाँ है ही नहीं। सरकारें जब वोटिंग होती है बड़े बड़े वादे करते हैं कि हम ऐसे कर देंगे, हम रोड दे देंगे, हम स्कूल दे देंगे, लेकिन जब वोट लेने के टाइम होता है उस टाइम में सब लोग यहाँ हमारे पास आ जाते हैं। जब वोट उनका हो जाता है, उनकी जीत हो जाती है, वो बड़े बड़े एसी लगे हुए हैं, बड़े बड़े बंगलों में बैठे हैं, उनको नहीं पता है कि हम भी वहाँ गए थे, जहाँ वहाँ की जनता का क्या हाल है, कोई पूछने के लिए भी यहाँ नहीं आता है। आज मैं आपके माध्यम से यही एलजी साहब को गुजारिश करता हूँ कि इस पिछले पिछला जो इलाका है मनो का, सबसे बैकवर्ड इलाका है, इसके बारे में, रोड के बारे में सोचें, पानी के बारे में सोचें। तो यहाँ पानी के स्कूल जो है वो भी ना के बराबर हैं, कोई स्टाफ ही नहीं यहाँ। अगर आप खुद ही जाएंगे देखेंगे कहीं तो आपको खुद ही पता चल जाएगा।
नहीं, अक्सर कर बात रहती है जब इलेक्शन की बात आती है तो यहाँ पे बड़े बड़े लीडर आते हैं उस वक्त, कोई बीडीसी है, डीडीसी है, एमएलए है, कोई भी यहाँ पे आते हैं। वो क्या उसके बाद जब आप वोट दे देते हैं, जब उनकी जीत हो जाती है, क्या उसके बाद भी वो इधर कभी राउंड पे आते हैं, आपसे बातचीत करते हैं, कोई वादे किए आपसे उन्होंने क्या?
जब आज़ाद साहब यहाँ चीफ मिनिस्टर बने, वो आए थे यहाँ, उन्होंने कहा था कि मैं अब हवाई यात्रा नहीं करूँगा, मैं अब पैदल गाड़ी पे आऊँगा, रोड लेके आऊँगा। तो उनका वो इलेक्शन भी हो गया, वो चीफ मिनिस्टर बन के यहाँ से चले गए। फिर वो पार्लियामेंट में राज्यसभा में अपोजिशन लीडर भी रहे, लेकिन आज वो वहाँ से भी रिटायर हो गए, लेकिन मनोह में रोड नहीं पहुँची अभी तक।
यहाँ मनोज जहाँ आपका घर है, यहाँ मनोज से जहाँ रोड है, जहाँ से गाड़ी मिलती है, कितना टाइम लगता है, कितने घंटे लगते हैं इधर?
आप खुद ही चल के आए, बुंजा मोड़ उतरने हैं, बुंजा मोड़ आपको चढ़ाई करनी है, फिर बीच में जो वो रास्ता है वो अलग है, दो ढाई घंटे का सफ़र है। अगर कोई बीमार, कई लोग यहाँ हमारे ऐसे कि जिनकी यहीं डेथ होगी, क्योंकि रोड ही नहीं, वहाँ पहुँच ही नहीं पाए, यहाँ कोई Hospital ही नहीं है, कोई डॉक्टर नहीं है। अगर तो हम जाएँ तो जाएँ किसके पास? पहले तो थे भाई हम सरकारें आएंगी, आज ही सरकार ने नहीं किया, आज एनसी ने नहीं किया, कांग्रेस करेगी, कांग्रेस ने किया, बीजेपी करेगी। अब तो यूटी बना दिया, अब तो एलजी साहब ने भी खुद उनको भी देखना चाहिए कि डिस्ट्रिक्ट डोडा में हो क्या रहा है। फिर ये तो आपको पता है कि सबसे हिमाचल के साथ ये कनेक्ट होता है।
नहीं, अक्सर कर बीमार जिस वक्त कोई भी बीमार हो जाता है तो यहाँ से आप उसको चारपाई पे उठा के लेते हैं, क्या करते हैं, क्या मामला पूरा?
चार पाइपें, यहाँ से चार पाइपें लेने हैं, दस दस बीस बीस बंदे लगते हैं हमारे उनको उठाने के लिए। उनको उठा के बटोली में लेना है, फिर अगर गाड़ी आएगी तो ठीक है, नहीं आई गाड़ी तो फिर हमें अपनी गाड़ी ही करनी पड़ती है। तो कई ऐसे बुज़ुर्ग हैं जिनकी रास्ते में ही डेथ होगी, वहाँ भी नहीं पहुँचे, मेरे मेरे सामने ऐसे लोग भी यहाँ हुए, ऐसे हादसे भी हुए यहाँ। लेकिन हमने बीडीसी भी यहाँ से दिया, डीडीसी भी हमने यहाँ से दिया, एमएलए भी यहाँ से दिया और चीफ मिनिस्टर भी यहाँ से दिया हमने। किसी को मतलब कोई भी पार्टी यहाँ से हमने कामयाब करके भेजी, लेकिन इस गांव की तरफ कम से कम इसकी पाँच हज़ार के आसपास आबादी है यहाँ की, पचासी परसेंट यहाँ के एसटी लोग हैं, लेकिन जो एसटी का लाभ वो भी यहाँ नहीं मिलता है लोगों को, वो भी नहीं मिलता यहाँ लोगों को। बस सिर्फ सरकार ने यही है, कागज़ें लाओ, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। बड़े वादे, बड़े बड़े वादे किए थे। माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि सबका साथ, सबका विकवा, ये सबका विश्वास, तो मुझे तो किसी का विश्वास भी नहीं यहाँ लगा।
तो अब आपकी क्या मांग रहेगी सरकार से या एडमिनिस्ट्रेशन से, क्या मांग रहेगी?
हम सरकार से, एलजी साहब से हम यही गुजारिश करते हैं कि हमारी जो रोड है, सबसे पहले हमारी रोड पहुंचनी चाहिए। हमारी ये अपील है रोड के लिए कि हमारी जो रोड है इसको जल्दी से जल्दी निकाला जाए। अभी तीन महीने हो गए, पचास मीटर रोड नहीं अभी कटी है, पचास मीटर भी नहीं अभी कटी है रोड, तीन महीने हो गए, तो कब यहाँ पहुँचेगी?
क्या अंदाज़ा है आपको कितने सालों में यहाँ तक रोड आ सकती है इस हिसाब से?
जिस हिसाब से चली है तो मेरे हिसाब से चार साल लग सकते हैं।
अच्छा, ये थे हमारे साथ बात करने के लिए मोहम्मद इकबाल जो कि मनोज से थे। तो इसी के साथ दीजिए मेरे को इजाज़त।